हेलो एवरीवन, Humanities revision में आपका स्वागत है। आज हम लोग देखने वाले हैं राइट अगेंस्ट EXPLOITATION। ये राइट Article 23 और Article 24 में मेंशन्ड है। Article 23 and Article 24 fundamental rights का राइट नंबर 3 है। इसके पहले हम लोगों को दो राइट्स दिए गए हैं, एक Right to Equality और दूसरा Right to Freedom, जिसको हम पहले ही कवर कर चुके हैं। आप अगर नहीं देखे हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाइए और देखिए। हम लोग बिना टाइम वेस्ट किए चलिए राइट अगेंस्ट EXPLOITATION देखते हैं।
चलिए शुरू करते हैं।
राइट अगेंस्ट EXPLOITATION, EXPLOITATION जिसका सिंपल मतलब है किसी का इस्तेमाल करना अपने मैक्सिमम फ़ायदे के लिए बिना उसकी परवाह किए। जैसे अंग्रेज़ लोग हम इंडियंस को एक्सप्लॉइट करते थे अपने फ़ायदे के लिए, इंडियन फार्मर्स को एक्सप्लॉइट करते थे। कितना अजीब लगता है जब कोई इंसान किसी दूसरे इंसान को अपने फ़ायदे के लिए इस्तेमाल करता है, उसको एक्सप्लॉइट करता है। हाँ, तो बस कोई इंसान किसी को एक्सप्लॉइट ना कर पाए, इसी को रोकने के लिए हमारे संविधान में दो आर्टिकल्स हैं राइट अगेंस्ट EXPLOITATION के अंडर। फर्स्ट आर्टिकल है Article 23 और सेकंड आर्टिकल है Article 24, अनुच्छेद 23 और अनुच्छेद 24। पहले हम लोग Article 23 देखते हैं। तो Article 23 जिस prohibition of traffic in human beings and forced labour, इस आर्टिकल से रिलेटेड दो वेरी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं जिसको को हमेशा याद रखिएगा। इसको जानने से पहले हम लोग Article 23 को समझते हैं।
आइए देखते हैं, मजा आएगा। <laughs> ये।
इस आर्टिकल में दो कीवर्ड्स हैं, एक traffic in human beings और दूसरा forced labour. चलिए सबसे पहले देखते हैं traffic in human beings ये क्या होता है। Traffic in human beings, इसके अंडर में टोटल चार चीज़ें हैं, ठीक है। कौन कौन सी है? First, selling and buying of man, women, children, मतलब स्त्री, पुरुष और बच्चों को एक सामान की तरह, एक गुड्स की तरह बेचना या खरीदना।
कुछ समझे दया?
हाँ सर।
समझ गए? तो फिर ठीक है। अब सेकंड है immoral traffic in women and children, मतलब बच्चों को और महिलाओं को सेक्सुअली एक्सप्लॉइट करना, अब्यूज़ करना, किस लिए? अपने प्रॉफिट के लिए। एक सेकेंड, यहाँ पे तो मैन है ही नहीं, क्यों मर्दों को, बच्चों को सेक्सुअली एक्सप्लॉइट नहीं किया जा सकता है क्या? आपका क्या विचार है इस बारे में? क्या मर्दों को सेक्सुअली अब्यूज़ किया जा सकता है या नहीं? कमेंट में ज़रूर बताएँ। आगे बढ़ते हैं तो थर्ड है देवदासीज। देवदासी लड़कियां होती थी जो अपना पूरा जीवन मंदिर की सेवा में समर्पित कर देती थी। और फोर्थ है स्लेवरी, मतलब किसी को अपना गुलाम बना लेना। जैसे पहले होता था, लोग किसी व्यक्ति को अपना गुलाम बना के रखते थे। गुलाम, जो गुलाम होता था उसका काम होता था अपने मालिक का हर बात सुनना। जैसे अगर मालिक बोले आम के पेड़ से कटहल तोड़ के लाओ तो उसको आम के पेड़ से कटहल तोड़ के लाना होता था, उसको गुलामी कहते थे, समझे।
तो ये चार चीज़ें हैं जो traffic in human beings के अंडर आती है। मतलब अगर आप ऐसा कुछ करते हैं तो आपको सज़ा मिलेगी। तो इसके लिए आपको सज़ा मिलने के लिए, मतलब आपको नहीं, जो इन चारों में से कोई एक्ट अगर करता है तो उसको सज़ा मिले, इसके लिए पार्लियामेंट ने इमोरल traffic प्रिवेंशन एक्ट 1956 को बनाया। ये पूरा कहानी था traffic in human beings का। अब Article 22 में जो सेकेंड कीवर्ड है वो है forced labour, जिसको begar भी कहते हैं। begar मतलब काम तो पूरा कराया जाएगा पर रेम्यूनरेशन के बिना, मतलब किसी भी तरह का कोई भी पेमेंट नहीं दिया जाएगा। मतलब काम करो पूरा लेकिन बदले में मिलेगा कुछ नहीं। Forced labour मतलब किसी की जो काम करने की जो क्षमता है, जो विल है, उससे ज़्यादा काम करवाना। और एक होता है बॉन्डेड लेबर, ये भी Article 23 के अंडर ही आता है। के लिए भी कुछ एक्ट्स लाए गए थे बाद में, जैसे bonded labour system abolition act 1976, the minimum wage act 1948, contract labour act 1970, equal remuneration act 1976। ये है हमारा Article 23 which prohibits traffic in human beings, begar मतलब forced labour and other similar forms of forced labour. तो ये था हमारा Article 23 which prohibits traffic in human beings, begar मतलब forced labour and other similar forms of forced labour, जैसे बॉन्डेड लेबर। तो हुआ Article 23। अब बताते हैं आपको जो Article 23 के से रिलेटेड जो दो फैक्ट्स हैं वो बताते हैं। तो फर्स्ट है ये सिटीजन्स और नॉन सिटीजन दोनों के लिए है, मतलब जो इंडिया का निवासी है, जो भारतीय है उसके लिए भी है, उसके साथ साथ जो यहाँ का सिटीजन नहीं है उनको भी ये राइट दिया गया है। दूसरा है ये राइट किसी इंडिविजुअल को स्टेट से तो प्रोटेक्ट करता ही है, उसके साथ साथ प्राइवेट पर्सन से भी प्रोटेक्ट करता है। मुझे लगता है मैं आपको थोड़ा बहुत समझा पा रहा हूँ, आपको भी लगता है? अगर लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक भी कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करके थोड़ा सपोर्ट भी कीजिए। लेकिन उससे पहले तो अपने नेक्स्ट राइट को देखते हैं जो कि Article 24 में है। तो अब नेक्स्ट राइट है prohibition of employment of children in factories etcetera. Article 24 prohibits the employment of children below the age of 14 years in any factory, mine and other hazardous activities like construction work और railways. मतलब ये आर्टिकल 14 साल तक के बच्चों को प्रोटेक्ट करता है डेंजरस वर्क जैसे factory में, माइंस में और construction work और railway में, इन जैसे कामों से प्रोटेक्ट करता है 14 साल तक के बच्चों को।
But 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 it does not prohibit their employment in any harmless or innocent work. ये आर्टिकल बच्चों को उन काम कर, उन कामों से नहीं रोकती है जो हार्मलेस हो, जो उनको ज़्यादा नुकसान ना पहुंचाता हो। मतलब आप किसी बच्चे से हार्मलेस काम करवा सकते हैं, है ना? नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं कर सकते हैं आप, क्योंकि 2006 में गवर्न गवर्नमेंट ने इसको बैन कर दिया था। 2006 the government banned the employment of children as domestic servant workers in business establishments like hotel, dhabas, restaurants, shops, factories, resorts and so on. मतलब इन चीज़ों में भी अब आप बच्चों से कोई किसी भी तरह का काम नहीं करवा सकते हैं। मतलब आप चौदह साल तक के बच्चों को बच्चों से कोई भी काम नहीं करवा सकते हैं। हाँ, आप एक काम करवा सकते हैं। चौदह साल तक के बच्चों को आप फ्री में एजुकेशन दिलवा सकते हैं और ये आपका फंडामेंटल ड्यूटी है। हम लोगों को सिर्फ अपने राइट्स पर ही नहीं, अपने ड्यूटीज़ पर भी ध्यान देना चाहिए। ज़्यादा ज्ञान नहीं देते हैं। ये है हमारा राइट अगेंस्ट EXPLOITATION, जिसमें दो आर्टिकल्स हैं। चलिए एक बार रिवाइज कर लेते हैं जल्दी से। तो Article 23 prohibits traffic in human beings, begar मतलब forced labour and other similar forms of forced labour. And Article 24 which prohibits the employment of children below the age of 14 years in any factory, mine and other hazardous activities like construction work and railway. ये था right against EXPLOITATION Article 23 and 24। I hope हमने आपकी स्टडी में थोड़ा सा कंट्रीब्यूट किया होगा। अभी ऐसे वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी बजा दीजिए और कमेंट में बताइए वीडियो कैसा लगा और क्या-क्या हम इम्प्रूव और कर सकते हैं। आप शेयर भी कर दीजिए अगर हो सके तो। और thank you so much video पूरा देखने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।